अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel Mera Ghar meri Jannat। तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो गर्मी तो अपने शबाब पर है और इसीलिए मैंने ना किचन में ही चेयर रख के फ़ैन के नीचे मैं बैठी रहती हूँ। और बैठे बैठे ही मैं ये सोच रही थी कि लंच में क्या बनाऊँ कि जल्दी से बन जाए। और ये देखिए इतनी डस्टिंग जो है ना किचन में आती रहती है और कितना भी डोर क्लोज़ करके रखो तो ये तो होना ही है। तो मैंने सोचा cooking करने से पहले थोड़े सा जो है ना इसको क्लीन कर लेती हूँ काउंटर टेबल को और फिर जो है ना cooking की तरफ चलती हूँ। वैसे भी ये डस्टिंग से है ना मुझे बहुत ज़्यादा सी प्रॉब्लम हो रही है। मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं चाह रहा था कि आज मैं कुछ cooking करूँ, लेकिन फिर यही होता है कि अगर हम cooking नहीं करेंगे तो मार्केट से ही आ, कुछ मंगा के खाना होगा, तो मुझको उससे बेटर जो है ना ये लगता है। हाँ, कभी-कभी मंगा भी लेते हैं, ऐसे नहीं है कि बिल्कुल भी हम बाहर का नहीं खाते, लेकिन ये है कि जितना हो सके घर में ही मैं cooking करने की कोशिश करती हूँ ताकि जो है ना अच्छे से बच्चों को जो है फूड प्रिपेयर करके दे सकूँ। आजकल टिफ़िन वगैरह तो नहीं बन रहे हैं मेरे, लेकिन जो खाना है वो मैं बनाने की कोशिश कर रही हूँ। तो आज जो है ना मैं बता रही हूँ mutton curry और बहुत सिंपल रेसिपी के साथ में ये बनाऊंगी। तो इसके लिए मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर ले लिए हैं और दो ही बड़ी साइज़ की प्याज ले ली है और इसे मैं कर लूँगी रफली चॉप। और मैंने साथ ही साथ है ना चावल भी चढ़ा दिए थे, स्टीम राइस बना रही हूँ। और यहाँ पे कुकर में मैंने हल्का सा दो टीस्पून के करीब ऑयल डाला है और इसमें मैंने डाल दिया है प्याज, ताकि हल्की सी इसे ना मैं फ्राई कर लूँ। और जैसे ही प्याज थोड़ी सी नरम हो जाएगी ना मैं उसमें डाल दूँगी टमाटर, ताकि प्याज और टमाटर जो है ना वो साथ में फ्राई हो जाए। इससे तो प्याज का कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और हमको बिरिस्ता वगैरह बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो हम अक्सर mutton gravy में इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे जो है ना मैंने इसे फ्राई कर लिया है और धीरे धीरे जो है ना प्याज अपना कलर चेंज कर लेगी। और जैसे ही प्याज नरम हो जाएगी ना मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी, क्योंकि टमाटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, उसे बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती है। क्योंकि हमने ऑयल कम डाला है ना तो ये जल्दी से जो है वो कलर चेंज कर देंगे। देखिए अभी कलर थोड़े से चेंज हो गए तो मैंने इसमें डाल दिया है टमाटर, वो भी रफली चॉप करके ही डाला है मैंने। और बस दो मिनट तक और हम इसे फ्राई करेंगे, भूनेंगे इस तरह से, और फिर इसे हम साइड में रख देंगे ताकि ये जो है ना ठंडा हो जाए।
मैंने एक मिनट के लिए ना इस तरह से ढक्कन भी ढक दिया था ताकि इससे टमाटर है ना बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। और ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से ये भून गए हैं। तो बस अब मैं इसे निकाल लूँगी एक अलग बर्तन में और इसे ठंडा होने तक का हम वेट करेंगे। अब इसी कुकर में है ना मैंने ऑयल डाल दिया है और ऑयल के साथ में ही मैंने कुछ गरम मसाले इसमें डाले हैं। तो जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे गरम मसाले, जिसमें मैंने लिया है एक तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दालचीनी के टुकड़े और लौंग। और इसमें साथ में ही मैं डालूँगी ginger garlic paste one and half teaspoon और इसे हम अच्छी तरह से भूनेंगे। जब जिंजर गार्लिक पेस्ट का कच्चापन ख़त्म हो जाए ना तो मैंने इसमें डाल दिया है हाफ़ कप के करीब पानी, ताकि मसाले जले नहीं। और इसमें अब हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, जिसमें मैं डाल रही हूँ coriander powder two teaspoon, turmeric powder one teaspoon और साथ में डालेंगे रेड चिली पाउडर। तो हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे, जितना तेज़ आप पसंद करते हैं उतना। तो ये ग्रेवी जो है ना, हम आलू और गोश्त की जो ग्रेवी बनाते हैं वो सेम ही रेसिपी है, लेकिन इसमें मैंने आलू की जगह दूधिया जो है ना कद्दू का इस्तेमाल किया है। तो ये एक तो तासीर में ठंडा होता है, क्योंकि गर्मी का जो सीज़न होता है उसमें जितना हम हो सके अगर ठंडी चीज़ खाएंगे ना तो वो बेटर रहेगा। और वैसे भी अगर बच्चों को कोई सब्ज़ी खिलाना है ना तो उसके साथ में हमको mutton या चिकन का कॉम्बिनेशन थोड़ा सा रखना पड़ता है, वरना फिर बच्चों को है ना खिलाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो मैंने यही सोचा कि आलू की जगह जो है ना आज मैं इसमें दूधी डाल देती हूँ, ताकि वो ग्रेवी भी अच्छी बन जाएगी और बच्चे वेजिटेबल भी खा लेंगे। तो यहाँ पे हमारे राइस बन के रेडी हो गए हैं, इसे मैं लगा दूँगी दम पे, तो ये तब तक रेडी हो जाएंगे। और यहाँ पे हमारा गोश्त भी भून रहा है। तो जब तक गोश्त की भुनाई हो रही है, मैंने यहाँ पे दूधी ले लिया है एक छोटे साइज़ का और इसे पील आउट करके छोटे छोटे पीस में कट कर लेना है। तो अगर आप ये बीफ के गोश्त में बना रहे हो ना तो पहले गोश्त को अच्छी तरह से आप गला लीजिए और गलाने के बाद जो है ना इसमें आप दूधी डालिए, और वरना क्या होगा कि दूधी बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगी और गोश्त में पूरे ग्रेवी में जो है ना मिक्स हो जाएगी, क्योंकि दूधी गलने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल छोटे-छोटे पीस में मैंने कट कर लिया है।
अब इस ये आप पे डिपेंड है कि इसके जो बीज का हिस्सा होता है ना, वो अगर आप निकालना चाहें ये वाला हिस्सा तो निकाल लें। कुछ लोग नहीं निकालते, लेकिन मेरे बच्चे ये पसंद नहीं करते हैं, इसलिए मैंने इसे निकाल लिया है। और ये मसाला भी अब ठंडा हो चुका था तो मिक्सर में डाल के मैंने इसको ग्राइंड कर लिया। पूरी तरह से नहीं हुआ है, देखिए अभी भी इसमें से भाप निकल रही है, लेकिन क्योंकि टाइम हो रहा था लंच का तो मैंने जल्दी से इसे ग्राइंड कर लिया। और यहाँ पे mutton भी अच्छी तरह से भून गया है तो अब इसमें डाल देंगे प्याज और टमाटर का पेस्ट, साथ में डालेंगे सॉल्ट। और सॉल्ट डालने के बाद हम डाल देंगे इसमें दूधी और लगा देंगे प्रेशर पे। बस इतने टाइम के लिए लगाना है कि दूधी गल जाए और फिर हमारी ग्रेवी जो है ना बिल्कुल बनके तैयार हो जाएगी। डिपेंड है कि आपका गोश्त जो है ना कितना टाइम लेता है गलने के लिए, बस उतना ही टाइम लगेगा ये ग्रेवी को बनाने के लिए। तो बहुत टेस्टी ये ग्रेवी बनके तैयार होती है, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिल्कुल सिंपल है, कोई बिगिनर भी इसे बना सकता है। मैंने ये जो है ना तैयार होने के बाद इसमें डाला है गरम मसाला, ऊपर से थोड़ी सी कोरिएंडर जो है ना मैंने कट करके डाले हैं। और ये देखिए दूधी जो है ना बहुत अच्छे से बल्कि ज़्यादा ही गल गई है, नज़र भी नहीं आ रही है। और ये है मेरे घर का हाल। तो मैं जगह ढूंढ रही हूँ कि हम बैठ के कहाँ खाएंगे, तो मैंने सोचा कि आज बच्चों के बेडरूम में बैठ के खा लेते हैं खाना। तो वीवर्स आज का मेरा व्लॉग यहीं तक था। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। तो फिर मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में बहुत जल्द। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।